तो अभी अपन कौन सी जगह आगे हैं अभी अपन आये हैं रानी पदमाती के महल देखने के लिए शिरिफ गर्मी के चार महीने वाला गर्मी के चार महीने इसको बोलते है समर पेलेस क्योंकि उस टाइम पर कूलर पंक्रा ऐसी की सुईधा ना थी तो इसको पानी की बीच में अबनाई गया उस टाइम पे एक लकड़ी के नाउ दोवरा इसके अराणा जाना हुआ करता था था बड़ा मेहले और बड़ा मेहले रानी पधमाती की दासियों का यह वाला यहां का एक पंडित हुआ करता था रागव चेतन नाम का वह का ले जादू तो गड़त निगा थी तो रावल दतन सिंग ने बहुत बार समझाए कि यह चीज़े आपको शोबा नहीं देती है लेकिन वो इसकी आदतों से बार नहीं आया तो भरी सभा में बुलाकर बेजज़त करके यह से बाहर निकाल दिया था लेकिन वो जाते जाते बोल के गया था कि मैं तो यहां से जा रहा हूं लेकिन इस चित्तोर गऴ को गुतने के बल पर लेकर आऊँ और यहां से वो नीचे जाता है यहां के जितने भी दास थे जितने भी लिक पोइंट थे उसने दिल्ली के बाश्य अलावदिन खिल जी को बताया था कि चिक्तोर गड़ में इतनी खुपसुरत रानी है कि पानी भी पीती है तो उसे गले से मेसुस कहा राता है एक बार अगर आप उसको चिक्तोर गड़ से द को बार इनकी हाइट ओनार्ट तो वह देखता एक तो इसको अठेक करना इन पॉसीबल है यहां से वापस हो दिल्ली जाता है दिल्ली से अपनी सारी सेमा λेता है वो दिल्ली से चिक्तोर गड़ तक रश्त में जितने म की लिया आते हैं उनकि ओपर वह आकरमन करता है उनकी सेना को अपनी ओर मिलाता है वो चित्तो और गड़ छे महीने 14 दिन तक इसके में फ्रंट पे डेरा डालके रखता है जैसे मैंने बोला उस टाइम पे इधर ऐसे 84 वाटर टेंग थे 62 से 67 अजाल लोगों की आबादी किल्ले के उपर थी यानि के राजा के साथ सारी परजय किल्ले के उपर रहा करती थी उस टाइम पे स्रीपीतर खेती होती थी किल्ले के नीचे तो अलावदिन खेल जी ने 6 महीने 14 दिन तए इसकी खेती पे कबजा करकर रखा उपर अना जाना जाना कम हुआ रावल रतन सिंग ने उनको एक लेटर लिखा कि आप दिल्ली के बाश्या अलावदिन खेल जी मेरे किल्ले के नीचे आप क्या कर रहे हो तो अलावदिन खेल जी ने लेटर का जावब लेटर से दिया कि मैं यहां कोई यूद लणने के लिए नहीं आया हूँ मैंने राणी पादमवादि की सुन्दर दिल्ली में सुनी के वो इतनी सुन्दर है कि वो पानी भी पीब्ठी है तो उसे गले से मेसस किया जाता है कि वो पानी पी रहे है एक बार अगर मैं उसका चेरा देख लूँगा तो यहां से अपनी सारी सेना लेका दिल्ली लोड जाओंगा रावल दतन सिंग बोलते हैं ठीक है हम आपको रानी पदमाती का चेरा दिखाएंगे लेकिन फेस्टो फेस नहीं एक चांदी की यह जो तीन मंजिल की बिल्डिंग है बीच वाली फुलोर पे चार चांदी की प्लेटे लगाई जाती है नीचे से अलावदिन खिल्जी को आखों पर पट्टी बान कर यहां लाए जाता है और यह जो मेल की सीधिया है यहां पर रानी पदमाती की पोशाग पन वह बोलते हैं कि गर का भेदी लंका डाहे यहीं का एक सेनिक बोलता है कि अलावदिन खिल्जी आपको रानी पदमाती ना भिखाता रहे उसकी पोशाग पिनाकर एक दासी का चेरा दिखाए गया है तो यहां एक बोट बड़ा यूदो के मेन प्रंड पे जहां भी अपन च चीशे अभी जो पदमाती मुई बनी आपने सुनाएगा उसके विरोध में करनी सेनावलों नहीं आपके चारी आईने तोड दिये थे उन्होंने बोला थे यह इतियास गलत है क्योंकि तेरा सो तीम के अंदर कांच का विश्का नहीं हुआ था तो आपने आपके कांच क्यो दो आपके तो राने इधर रोके जाती थे और वो फुरंग बने हुए वो किदर से यह फिर फुरंग उपने है यह वह कौन सा है वह सामने अभी जो दिख रहा है वो तो फटे परकास मीजियम है जिसके अंदर तलवार बंदू पर वाले रख्या में अब यह भी रख्यों कि अरिजिनल खाव पर फिर उजयपूर सिटी पिले और माराना बर्ताव का उरिजिनल समान इधर समते निग्या कोई अब जावा निमा जो डायरे गठाएंगा अब जानगा जाना हुए जान में बदल रखा है कुस्टेम पे राजा माराजे के सभा अगेरा इधर हुआ कर परजा नीचे बेठा करती थी लेकिन अभी इसको गार्डन में बदल राजा कि दर वेठते हैं यहां पर राजा उन्ती मंदुरियों के साथ इधर वेठा करते हैं और नीचे सारी परजा बेठा के थी लेकिन अभी इसको एक गार्डन में बदल तो रानी भी इधर इधर हो यहां बीच मेरानी के आगे जिसको कुम्मा महल के नाम से जानते हैं इसकोर रानी डाजा बेठकर बाते अधां से बाते प्या करते हैं वघ कर चारव राथ हती दिया एक रुदसर चार जाते हैं इसलिई इस लिपर इसके अवा मेल के नाम से जानते हैं यह वो रस्ता है जहां से रानी पदमाती लगडी के नाउ में बेठ गे पानी वाले मेल में जाती थी और वहां से लगडी के नाउ में बेठ गवापस यह इतना उचा पहले से था यह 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 ज़िए अफेर तक सीडिया निहीं चाहिए अभी गॉर्मेंट ने इसको बंद इन दो पर शमता शिर्टी तो आगे चाल दाश्यों के रोम देखने किलें जो अपटापी ए रानी पजमाती की दास्यों के रूम हुआ करते थे रानी और राजा जब उसे उसे गुजर्टे थे तो उनकी दास्या इसके ओपर खड़े हों के उनकी फूल बड़साय करती थे य प्रुराना होने की जसे चटे थूट चुकी है तो गोर्मेंन ने इसके दुबारा रिपेरिंग नहीं कराया इनको बोलते है जरो के जापर लेडिस लोग एक दूसर से बेठे के बाते क्या करती है आपने ना सोला सिंगार के बारे में तो सुना होएगा तो रानी पजमाति का बीच में दिवाल दे रखी है इधर पूरा लेडिस का पाटिशन था उधर पूरा जैन्स का पाटिशन तो यह रानी पजमाति की दास्यों परूरा किल्ला एक वेल मश्ली के आकार में बना हुआ है इसके सिर वाले इस्ते पर पूरा गाउं बसावा है पेट वाले इस्ते जितने भी मोनोमेंस है और इधर पूंच वाले इस्ते पर पूरा जंगल एर्या बना हुआ है तो यह गाउं जो पहला था वह इना विजैस्तम टावर के पास में था लेकिन राजा फटे सिंग की टाइम पे उसको उधर शिप्स करा था जरोके हुआ करते नहीं नहीं जरोक तो वह थे कि जिसमें अपन बेठा रहे हैं यह क्या कि खिडिया वगरा हावा लेगी ती अब इस सब तूट शुकी है गुवर्मेंट ने इसको दूबारा रिपेदी नहीं कि नहीं कि यहां से दिखता हुआ है यहां से दिखता हुआ है यह नीचे एसके से बना हुआ यह नीचे नीचे से बना हुआ है इस बार क्या पानी कमाया पांधि यह सारी इस बार क्या पानी बोट कमाया इसलिए फोड़ा उपावा और भी घहरा है कि यह और विख में पड़ी में गल्ग और भी शूप जाता है बिल्कुछ जाए ना एक दम शुका सनब उप इसके अ अ कंना मैहीत कि ब्लाव मेहीत कुछ दो रू में hall atum किसी के पदिसिए और जो में है दो रू गोले छोलो में हर stack इसका रस्ता आप पर जड़ रहा है उसका एक उपर सफ से लूब च है उसका इसका रह सुरिठ़ा को Cerna पानी कमाया ना इसलिए पूरा सुका हुआ है बाकि यह आदा महल पानी के अंदर दूबा वह रता है उपर से दिया नहीं नीचे उतर नहीं का तो फिर इसमे एक चीज बता हूँ जो जो नीचे सांस केशे लेते होंगे ना जो पर से खुला वा है ना वो जो सीडिया रही ना वो पूरा फुल आवा है उपर से तो इसलिए उदर से हवा पास होती है चार सांस की प्लेट है यहां लगए निचे जोगा कर सामने सीडियो का सेंटर मिला है ना जो पानी की चेची ने बाए गोड़ा और बाला लगए निचे अगर वो पीच्छे पूर सी गरदर से अलग इसको रादी पृष्पादी का चेहरा देखने के लिए नहीं है यहां से जब तक वो तीन गदा आद यहां जालँ को तु आदे नहीं हैं में नहीं है आप колि अड़ी विले के प्लेट में ही यह उडना प्छला motiv sondern विलती है जब यह हैं से झालना के यह नहीं लिगा जोग यह दो आम अच्पिक भी आप टी तरो द्यूर्ट, हुआ जब है अजराइज को तो दो यह दो दो यह को जो दो सौनका है और जो अज से लिए अज्ध को चैना है कुछ अच्छ गटार्य मान को वा बताए अच्छ तो वो एक प्लेट में दिख रही है थी तो वो चाबस दिख रही है यहाँ से पहले है वहाँ देखा था उसका मुता अस सब्सक्राद ग्यारा के तरह तो उसके वहांद देखा था उसकी वह शाक पिन आगर एक दासी को अलाओदू फिल्थी ने इस पिल्डे को बते गली यह किला नीचे भी है, मतलमें वो अंदर भी है अंदर भी है? उस टेंब पे यह है जंदा रेता है अब इसमें गहरा कितना ही पानी ये गहरा जिसे के ये 15-20 फित उदर गहरा उस तरह उदर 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 तो ये क्या दिवाल को ठंडी रखता है इधर का पानी पूरा सुंख चुका यहां पर गर्मियों में आती थिए चार में क्योंकि रानी पजमाती यहां के रहना रानी यहां पहन फुटने वा नाव है उसका नाम है सिंगल di है सिंगलडी सिंगल राष्टरथ नम स्क्रवा अंधर क 있는 भूंड ने जाके रानी रानी बनाता है तो उनको सोंबर में जीत के छिप लगल आड़ का संबर में जीत हुए और उसमाने गैड़ है इस फिल्धिने कारा ज द म्यार्टा 1 buscar शब मेल यहां के निकलती थिदे का जाने के लिया ने किया इंड़े शोड़ियर जेटी थिदिahh जिसे मिल के निकलती आख फर नहीं कि अजा भजन नहीं पड़ते था जहा न अचिकन नेज़iğ यह कि प discipliner जिन्दगी थी क्योंकि राजा लोख्या आधी जिन्दगी तो यूद के अंदर निकाल दे रहे हैं वो यहां से यूद करने के लिए देख लिए देखलो जिली इतर गुजरात पेजा लाना जाना होता था उसके गारी गोड़ा तो फिरुस्वी साफ्चिता उनको सालो लग तो रानी भी उनके साथ ही जाती थी तो एक तावर उदर हो यह वाला विजयस्तन था वह वाला जेन किर किस्तन है महा चलेंगे उससे पहला एक यूद का मेदान आएगा वो देखेंगे जहां पर यूद्ध्यु आता है जाप